कि है लो स्टुडेंट्स हम आगजकर चैट्टर करते हैं चैटर फॉर मेंगनेक्रिक इफेक्स और इससे पहले चैटर था पढ़ा था जिसने इलेक्रिशी की पढ़ा था और इसमें देखा था कि इलेक्रिक करन क्या होता है कि जो सेम चार्जिशं होते हैं इस दुसरे को रिपैल करते हैं यहीं कि लाइफ चार्ज होते हैं प्रिफ्फ्फे रिपैल ईच्थ एच-थर एफ और अगल्वी चार्ज़ धर गर्डेंग अचु कुरा जब आगे दो हैं टो आगे हैं टोपिक्स जो हम इस Pastर करें कि मेनेक्टिक इफेक्ट से एककरण इस चेटर में जो भी टॉटिक्स हम पर्दे वह लेएं वह देखती हैं फर्स्ट दीस्कास इस इंट्रोडक्शन पहले देखें यह चेटर प्ड़ने के जूनती क्यों है फिर आप देखेंगे में जूनती क्या होता है और मेंगेंटिक फ लिए विए जो भी अशेक्शन फील होती है उसको एनस यह जो ऐसे मेगनेटिक नाहरा जती है। इसके बारे में पढ़ेंगी तुमजोंगे मैंने ऐसे कुछ चाली तेखेंगी। मैंने के लाइंज और करेंटिक सबस्क्रतेовор हुए Hoteki mm होगी इसका pawn करीजिंगी। तो Magnetic Field, Deux to a Straight Current Carrying Conductor, Magnetic Field due to Art के बीछ कुछ नहीं कुछ जब के वारे पढ़ेंगे, Magnetic Field due to Current Carrying Circular Vire, अब Straight Wire में कैसे Current Magnetic Field होती है? जब Straight Wire में Current Flow करना है, तो उसके आराप Magnetic Field कैसे होती है, जो देखेंगे, Circular Vire कैसे होती है, जो भी देखेंगे, और Magnetic field दूस तो Solenoid, Current Carrying Solenoid के बात करें, तो Current Carrying Solenoid में Magnetic field कैसे produce होती है, वो देड में आने, Plankton Left Hand Rule क्या होता है, Plankton Right Hand Rule क्या होता है, Electromagnetic Induction क्या होता है, यह रेखी हैं, और Electric Motor के बारे में हम पढ़े हैं, इसमें, ठीक हैं? और Electric Current को अलग-अलग सिंधा जाता था, लेकिन आज जो है, Electrical and Magnetic field एक दूसरे से लेखी रहा हैं, तो कैसे लेखी रहा हैं, वो हम इस चेप्टर में पढ़ रहा हैं, जैसे पुराने का इन क्या था, लोड स्टोन नाम का एक ब्लैक पत्थर था, इस परिके से था कि अगर उसके पास हम metallic की iron की चीज़े लेकर जाते हैं, तो वो उस चीज़ों को attract करता है, जैसे तो वो लोड स्टोन नाम का जो पत्थर था, ब्लैक पत्थर, जैसे हैं, वो क्या करता था, वो iron की चीज़ों को अपनी तरफ attract करता था, अब को कैसे attract की करता था, क्या उसके कीछी लिजन था, वो सबर में आपके पढ़ेंगें, हम अपना फिर्स अपिक स्टार्ट करते हैं, मेगनेक्स अनमेगनेक्स फिट, मेगनेक्स के बारे सबसे पहले बहुत नी पुरानी बात है ये, जब एक iron की black ore की बाब पीग गे लोड स्टॉन लोड स्टॉन ये लोड स्टॉन क्या है इस एन ब्लेक आइरन ओर इस एन ब्लेक ओर ओफ आइरन जो लोड स्टॉन है वो आइरन की एक ब्लेक ओर है एक आइरन की ओर है लोड स्टॉन मोट्रिया था ये जो small pieces आइरन के उनको अपने तरफ आपण करता था means के पास कोई ना कोई force था जिसकी वज़े से उनको attack कर रहा था iron feelings को हम बहुत सकते हैं तो loadstone यह उनको attack कर रहा था बात में जो है पुछाएंड बात loadstone को ही बोला गया magnetite, okay loadstone को क्या बोला गया magnetite और आजगर हम loadstone को magnetite भी बहुते हैं magnetite भी क्या है, iron की भी और है, और magnetite को हम दिख सकते हैं FE3 और 4, okay यह इसका क्या है पॉल्मुला है, जो फॉल्मुला है magnetite का, तो magnetite क्या है और है, इसके और है, iron की और यह भी किस प्रिके से काम करती है, कि अगर हम कोई भी iron particles को loadstone की अनुटाइक के पास देखे लेए, तो वो attraction field करती है, अब जो attraction field हो रही है, तो इस चीज़ को बोलाएं कि जो इस तरीके से जो loadstone हो गया magnetite हो गया, यह naturally occurring ऐसे materials हैं, जो अपनी तरफ iron को attract करते हैं, तो जो naturally occurring ऐसे materials होते हैं, जो iron particles को अपनी तरफ अट्रेक करते हैं, उनको बोला गया natural magnets, ठीक है, तो यह दोनों क्या है, natural magnets, natural magnets, लेकिन बाद में क्या है, अगर इसको artificially भी बनाया गया, तो artificial magnets के अगर हम example की बात करें, जैसे आज़कर artificial magnet में, नीपल में है, ठीक है, नीपल में है, यह क्या है, alloy है iron की, और alloy में क्या होता है, alloy क्या होते है, मिक्षर होता है, metals का, ठीक है, metal का mixture है, यह भी, combination है, तो नीपल में क्या मिक्षर है, यह है, nickel, aluminium and titanium, इन तिनों, metals का क्या है, यह alloy है, क्या है, जैसे क्या है, और इस क्या है, मिक्चर का निकल का और उनिकल को समय सबस्राइब केसी बिपार इंधं एक पर tolerant करता है जैसे एक सब्सक्राइब करें लेकिन कई बार क्या है वह एक दूसरी से अट्रैक्ट नहीं हो रहे हैं जो एक तुसरी को मतलब दूर खीच रहे हैं और हम उनको प्रेसर लगा कर एक साथ पी लाने के पोशिस कर दें लेकिन वह कभी भी मिल नहीं बात दें तो ऐसे नहीं लकुे फिर्ट करें कभी आख जे तो बहुत रहे हैं तो वह क्यों हो रहा है क्योंकि जो मेगनेट्स होते हैं वह उनके दो पोल होते थीक हैं उसमें पता प्र लेक्द कंप लेक लिए लैक्रिक्स करने की तो उसमें बोलिए अछांव को रिपैल करती हैं और आई चार् आगे अगर लाइफ चार्ज एक दूसरे के सामने आ रहे हैं तो वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे और अगर अगर इतने वो पॉस हैं वो इसको आपने के एक्जामपल से समझेंगे कि मैं अर्फ ब्रफ बंकि शेप के अखोड़ी होता है जैसे अगर और आप है यह यह बना देती हैं यह चैप डिशा इसो होगा जाता है क्या होती है क्योंकि इसको बार मेगनेट कहा जाता एक होता है होसे इस तरीक हो जाते हैं इसलिए क्या करता है होस शू मेगनेट मेंनिक के रह可़य उसके नियुक्त with a च rer key impression कि उसके रहों लेकर कोई भी मेंनिक के दो पोल लां है धाय कि इसरे के वी में बार में नोर्थ में अधायल सक्षकने तो हम एचे रचेस से स्थ पर का शीना सद्ट एक यसी परमेंने कर दो तो ऑगर आघने के दो सेंखो एक दूसरे के पास ले करें को हुआए ऑगर्साथ के सामेर सांगे 14 00 k8 आपको एक्ट क्या है और यहां पे न लोह बार बोले को लिए कि शोप करेंगे साओंगों करेंगे और हैं लेकिन ऊसे स्टेफ जो ही होती है तो जो ऑगर क्या करें भार मैंगे को फ्रीली हम एंवे सस्पेंड कर देते हैं लटका देते हैं ठीक है किसी धागे से बात कर और इस भुमा के छोड़ देते हैं तो हमेशा ही क्या करेंगा जो मारी जिओगे कल अर्थ की मॉठ पुल मॉठ जाएगा और अर्थ के साउध को चाण जाएगा कि नुटी तो चीन अग्नितिक भी माग्नेटिक बोस होती है य। होती हिसलिए इसलिए मेडारम binnen की 2 Kolls हुम नोर्ट कोम और सूथ को बोले क्यों कि जो एच जेग्राफिकल रिप्रेजनेशन क करकि आर्दिक अग्नितिस्पर्ण और कंधेशन सहु अछुर्ण defenders post इ। उसी तरीके से एक दुसरे को अट्रेक्ट करने और किस तरीके से एक दुसरे को रिपार करने आप मेगनेट को डिफाइन देखते हैं किस तरीके से करें हैं हमने समझ लिया है मेगनेट को अच्छे से आप इन डेफिनिशन देखते हैं मेगनेट की मैगनेट क्या है एक साट स्ब्स्टांज इसके सब्सब्स फिज ऑफ जो योग कर घो यानि कि इसके पास इतना पोटेंशल हो कर वह क्या कर सकते कि मैंगनेटिक फ्रडुश्ट कर सादि होती है वह यारिया पर मैं अभी के लिए इतना सम जाना खता है जिसे में इकनीट का कि याट है जितने हो damn होता है इस एक आपकूर तो जो को निए को और कि यह आने कर सकी उसको अब जाद गर्सकी इसको light poles को capable of producing magnetic field and attracting unlike poles and repelling light poles तो उस object को सब्सक्रांस को सब्सक्राइब को हम क्या प्रेंगे magnet कहेंगे जीक है an object which is capable of producing magnetic field and attracting unlike poles and repelling light poles is called a magnet अब अब कुछ properties देखते हैं तो पोल्स होती है क्या होती है पहले समझतो लिया है लेकिन अब अब करेंगे अब हम properties देखते हैं magnet की when a magnet is dipped in iron feelings iron feelings का मतलब पीसीज ऑप फीलिंग्स होती है उनको feelings बोड़ा हो एक क्या च्छिपक जाते हैं इन का मतलब होती है अब कलिंग के जो एंड होती है उससे चिपक जाते हैं Hai क्योंकि unto action है वह maximum होपा है sounds के उपकर Jeannes के उप्छे के लिए या जो आण लों सेति आभे जो मैंचिलिघ की को डिप कर देती है आपडियन चो जो कर से के कमपरिशन में दोनों तरफ चाहिए वको इस पार्ट के तरफ क्यों ज्यादा अट्रेक्शन जो हैं एंड्स के उपर होता है और इस एंड्स को क्या कहा जाता है इस प्रपर्ट इस प्रपर्ट मेगनेटिक पॉल्स और वेज एग्जिस्टिन पेर जो मेगनेटिक पॉल्स होती है एक पॉल्स आइजिस्ट करेंगे ऐसा नहीं है कि जो एक पोर्ट अलग होगा है जैसे चार्ज पोजिटीव चार्ज और अलग कर सकते हैं लेकिन जो पोल्स है कर देंगे तेंगे लेकिन आपने पोस होगे लेकर थोगाने के लिए यह दो शुक्र परिदे कर दिकें सब्सक्राइब अपने पॉल यानिकि जो दूनों के पेर ऐसे से पेरों यह से फ्रीज ऑव नहीं करेंगे तो यहां पे फिसे यहां हम नहीं तो दो दो अलग अलग और एंट को थो होते हैं इसलिए जो मेगनेटिक पोल्स होते हैं वह हमेशा एक पर देख करते हैं प्रोपर्टी इस वैंडेवर इस फ्रीली इन एयर जब भी मेगनेट को फ्रीली हम सब्सक्राइब लिए लिए तो क्या होते हैं? इस ओलग प्रोपर्टी इस बिखे दिन सब्सक्राइबा को फ्रीली इस दो सब्सक्राइब अलग और अक। the pore pointing towards geographic North, is called north pole जो pore geographic यह एंकि earth के north direction की तरफ point करेगा उस pore को north pole का यह तर- twentate magnet का और जो pore geographic जो earth है नही उसके south direction की तरफ point करेगा उस pore को होते हैं, south pole Whenever a magnet is suspended freely in air, it always points towards north-south direction. The pole pointing towards geographic north is called north pole. उसको north pole कर जोता है. And the pole pointing towards geographic south is called south pole. तो उसको south pole. तो हमने अब तर तीन प्रोपर्टिस देखिए. तीन प्रोपर्टिस में हमें क्या चापता है. कि जो मेगनेट के ends होते हैं, उन्हें ends को poles होते हैं. और जो poles है मेगनेट के वो हमेशा ही exist करते हैं. बेर में. और हमने पताया है जो इन poles को हमने नाम दिया. एक north pole, एक south pole. अगर geographic art के north direction की तरफ को light करता है, freely suspend करने में तो उसको north pole होते हैं. और freely suspend करने में पर जोग्राफिक south direction की तरफ पॉइंट करते हैं, तो उसको south pole होते हैं. अब हम next properties देखते हैं. Next property देखते हैं. Next property क्या गरती है? Light poles repel, while unlight poles attract each other. Magnets के जो आहने poles बताएं, हमने क्या कहा हैं कि जो magnets के दो ends होते हैं, उनकों poles बोलते हैं. और अगर हम freely suspend करते हैं, magnet को air में, तो जो end जोग्राफिक north direction पॉइंट करेगा, उसको बोलते हैं north pole, और जो end south direction, geographic south direction पॉइंट करेगा, उसको बोलते हैं south pole होते हैं. तो अब यह कह रहा है कि जो light poles होते हैं, वो repel करते हैं, दूसरे को while unlight poles attract each other. इसका मतलब क्या है, जो light poles होते हैं, वो repel करते हैं. मालो हम एक magnet करें हैं, एक magnet यह है, और दूसर है मेगनेट की यह है, अब इसमे आगनो, इसका north pole इधर दिखाया हुए, इसका south pole, is classified, और इस magnet का अगर मैं south pole इधर शोर बोनौन, north pole इंधर दिखा़ाु Jr objective Car possessive मालनलों बिउख़, इत्तों कुला थे उर्फित कोने फॉर्स हरें पर सब्सक्राइब मेता सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहां पर कौन सा पॉर्स काम करें एंगर यह तरिक ही है यहां पर और यह कौन सा फॉर्स नहीं लग रहें प्रिपॉर का फॉर्स ही है यह तो मेंडिनेरी है आप मेंदेशन छोड़ाइसा अपोस्ट लेते हैं मालो एक मेर्नेट का, नौर्थ और साॉथ मेरे बस्ट के कने साउथ को और सपोल है। लेगिन दूसरे मेर्नेट का, नौर्थ फोल इधर हैं। इन दोनों के पीछ में भी फोर्स होगा, कोई नो क monopol है, वह 부ोर्स कैसा होगा देखो, आप दीग है sau ौन है, वसे क्या बोल लिए लाइक कोशिस कर आपनी तरफ किजने की कोशिस करें और पर इसों अपनी तरफ कोशिस करेंगा तो यहां पर यह बड़ा व्रस दग रहा है को असा फोर्स जान बना है, अट्रेक्शन फोर्स है ठीक है, तो यह क्या दिमेंगे कि इसरे को अट्रैक्ट तो जो लाइक पॉल्स होते हैं, यहां पर साथ-साथ आए ऐसे लिए नौत नौत भी एक दूसरे के सामने आ सकते हैं, म तो धिल्पूष्ट करेंगा तो मत्रब क्या है जो लाइव को पी है और विप्ल करते हैं क्या करते हैं अट्रैक्ट करते हैं यह ने इस पर किसा किया तो पर नेटिक फोर्स सब्सक्राइब भू बूट तो जो एक तो मेंगेस्ट के बीच में यह फोर्स काम कर को होत्त्रेक्शन की हो यह बशेंटिक पूर्स जाहां कि अब लिग पूर्सट प्रेटर बूह ज़ादा होगी कर लिग तुन भी स्वर्स इस तुन इस डेसर जर्धं अधिने जो दींड चुन वां होगा लेक्ष है जब लगाएं नहीं क्या को फोर्ट तो पाज़ेकर आएगे तो उन्में आठ्रेक्शन याडिप्ल्चन हो रोगी फॉर्स मेंगनेंटिक फॉर्स क्या है तो त्रήमेंटेर ज्यादा हो जब इन सब्सक्राइब करते है तो ज्तने कम से होगा। नहीं को फरक नहीं पड़ेगा कोई फोर्स इंटे किछ में काम नहीं करेगा तो यह आपने में इसकी प्रोपर्टीज देख लिए बाकिया आपको अब तक कोई प्रोब्लम हो इस टेक्चर में तो आप बता सकते हैं आप अपना स्लेव स्कवर किजिए नेक्स टेक्चर में कर thank you